ओस्ट्रीच यानि के शतुर मुर्ग इनके अंडे कितने साइज के होते हैं क्या आपको पता है एक सामान्य मुर्गी के अंडों से कई गुना बड़े होते हैं आप स्क्रीन पर देखी सकते हो मुर्गी के अंडे से बस एक ही ओमलेट तैयार होगा लेकिन ओस्ट्रीच के एक ह अंडे से तेरा ओमलेट तैयर होते हैं है ना अमेजिंग बात